कैसे हो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल के ऊपर। अगर आप लोग डायरेक्ट इक्विटी में इन्वेस्ट और ट्रेडिंग कर रहे हो तो आपके पोर्टफोलियो का 50% अलोकेशन म्यूचुअल फंड के अंदर होना चाहिए, क्योंकि अगर आप म्यूचुअल फंड में पोर्टफोलियो बनाओगे तो आपको पूरे मार्केट का एक्सपोजर मिलेगा। बल्कि आपने खुद पोर्टफोलियो बनाया होगा तो आपके पोर्टफोलियो में 10, 15, 20 स्टॉक्स से ज़्यादा स्टॉक्स नहीं होंगे। और आपकी प्रोफाइल को देखते हुए आपको कौन सा फंड सही रहेगा वो आपको जानना है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, मैं फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सजेस्ट करूँगा। सो L&T Finance के ऊपर आपको प्रीवियसली मैंने बताया था तो किस तरह से बहुत ही बढ़िया सा गेन हमें देखने को मिला हुआ था। और जैसे कि ये चार्ट का स्ट्रक्चर मैं देख रहा हूँ तो चार्ट काफ़ी साइडवेज है। क्यों ऐसा साइडवेज है? क्योंकि आप लोग देखो प्रीवियसली भी जो मैंने एडवाइस दिया था वहाँ से स्टॉक्स ने काफ़ी अच्छा गेन दिखाया था, बट आप लोग देखोगे तो जनवरी 2021 से, ये जनवरी 2021 है और ये हमारा मार्च है, राइट, 23, रेट सेम है। सो थोड़ा प्लस माइनस हुआ है बट स्टॉक अभी भी वही रेट पे खड़ा हुआ है। और अगर हम आगे का भी देखें तो सितंबर 2019 में भी यही रेट था। और इसके भी आगे जाए तो हम यहाँ पर देखो 2012 में भी यही रेट था, 2016 में भी यही रेट था। सो लंबे समय तक जिन लोगों ने ये स्टॉक के अंदर पैसा डाला हुआ है उनका पैसा बना नहीं है। क्लियर है? अब यहाँ पर जिस तरह के चार्ट के स्ट्रक्चर बन रहे हैं, चांसेस बहुत ही हाई है कि स्टॉक्स अभी हायर साइड्स के लेवल्स हमें दिखाएगा। ठीक है, उसके लिए 105 रुपीज़ के ऊपर सस्टेन होना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और अभी जिस तरह का यहाँ पर चार्ट का स्ट्रक्चर बन रहा है, ठीक है, सो अभी स्टॉक के अंदर एक रेजिस्टेंस या एक हर्डल जो मैं बोल रहा हूँ वो हर्डल्स मुझे दिखाई दे रहा है समवेयर अराउंड 96 रुपीज़ के आसपास। ठीक है, 96 रुपीज़ के अभी चार्ट है ना थोड़ा बिगड़ रहा है, चार्ट थोड़ा बिगड़ रहा है, बट 96 रुपीज़ के ऊपर चार्ट टिक गया तो फिर स्टार्ट के अंदर बढ़िया सा रिकवरी हमें देखने को मिलेगा। ठीक है, सो फर्स्ट कंफर्मेशन लेवल कौन सा है, 96 रुपीज़। अब जैसे कि यहाँ पर भी हम टाइम फ्रेम पे देखते हैं तो एक स्मॉल रेंज में कामकाज यहाँ पर हो रहा है, राइट। तो हम क्या कर सकते हैं, कि अभी जो करंट मार्केट प्राइस 90 रुपीज़ है, 90 रुपीज़ से लेके 83 रुपीज़ के बीच में every decline is a buying opportunity, ठीक है। तो हमें क्या करना है, अभी जो 90 रुपीज़ के आसपास जो स्टॉक ट्रेड हो रहा है, सो यहाँ पर हमें कुछ नहीं करना है। कल के सेशन में अगर थोड़ा डीप हमें देखने को मिलता है 88.50 से लेके 88.50 से लेके 87.50, एक रुपए की रेंज बता रहा हूँ, 88.50 से लेके 87.50 के बीच में 50% क्वांटिटी आपको बाय कर लेनी है और अनदर 50% क्वांटिटी आपको बाय करना है somewhere around 85 rupees, somewhere around 85 rupees, ठीक है। और फिर इसके अंदर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर एक स्टॉप लॉस आपको मेंटेन करना है, वो है 83 रुपीज़ का। सो, मेरे हिसाब से L&T Finance के ऊपर रिस्क रिवार्ड रेशियो अच्छा बना हुआ है। स्विंग ट्रेडिंग के लिए अगर इस स्टॉक के अंदर काम करना है तो बहुत ही बेहतरीन चार्ट के स्ट्रक्चर देखने को मिल रहे हैं। लॉन्ग टर्म का अगर मैं देखूँ तो ये स्टॉक्स ने कोई रिटर्न बना के नहीं दिया हुआ है। बड़ा रिवर्सल 96 के ऊपर हमें देखने को मिलेगा, बट कैलकुलेटेड रिस्क अगर हमें लेना है तो हम ज़रूर से ले सकते हैं। 96 रुपीज़ के ऊपर स्टॉक निकलता है तो फिर स्टॉक के लिए बड़े डोर्स ओपन हो, होते हो रहे हैं, ऐसा क्लियरली देखने को मिल रहा है। सो, किसी को इस तरह का काम करना है स्मॉल कैलकुलेटेड रिस्क के साथ तो ज़रूर से आप इस स्टॉक के अंदर काम कर सकते हो।
मैं जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ उसका डेमो लेक्चर का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला गया है, वो वीडियो देखिए, नॉलेज एक्वायर कीजिए, फिर काम कीजिए। कोई भी एक मेंटर चूज कीजिए, सीखिए और सीखने के बाद काम कीजिए।